सेसन को पूरा एंड तक देखना बिल्कुल बीच में कहीं छोड़के जाने का नहीं किसी को ओके आगे बढ़ें चलो आजाओ फटाफट सबसे पहले टाइप वन की भाग क्या होगी चाहो तो आप हेडिंग लिख लो पहली प्रकार में क्या है वहने कई content नोट करके रखा है जब एक बार में पूरा पूरा भाग चला जाए और सेसफल सुनने आए है सुना आपने जब एक बार में पूरा पूरा भाग चला जाए और सेसफल सुनने आए है चलिए जैसे example माल लेते हैं हमें बिल्कुल 0 से सिखाना है तो 8 में अगर हम 2 का भाग करेंगे तो क्या होग दो चौका रठ न तू फोर्जा एट इसमें पूरा-पूरा भाग चला जा रहा एक बार में और रिमाइंडर जीरो आ रहा है जिससे भाग करते हैं इसको भाजक बोलते हिंदी में इंगलिस में इसको डिवाईजर बोलते हैं क्या बोलते है डिवाईजर बोलते हैं जिसमें भाग जाता है मेरे भाई इसको भाज बोलते हैं इंगलिस में इसको डिवीडियन्ड बोलते हैं उपर जो जाता है इसको भाग फल बोलते हैं इंगलिस में इसको क्वाईसियन्ड बोलते हैं नीचे जो बचता है, इसको सेसफल बोलते हैं, इंगलिस में इसको रिमाइंडर बोलते हैं, ठीक है, लिख लोगे न सभी, डिवीडियंड एंड, क्वाफियंड, ओके, चलो, इसको नोट कर लिजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं, जल्दी लिख लिजिए, मैं हट गया हूं स सामने से, जल्दी नोट करिए इसको, फटा-फट, अब इस तरह के और भी धेरो एक्जामपल देखेंगे, जिससे कि आपका बिल्कुल कांसेप्ट किलियर हो सके, ठीक है, जैसे 17 से हमें भाग करना है 85 में, 17 से 85 में भाग कितनी बार जायेगा, आप मुझे जल्दी से बता चलो, कोशिस करो कितनी बार जायेगा, एनिवन, मैं बता देता हूँ, चलो देखो, देखो और समझो, आईए, कितनी बार जायेगा, 17 का भाग मैंने पूछा कि भाईया 85 में कितनी बार जायेगा, यह आपको टेबल आना चाहिए, पता है 17 से 85 होता है, 17 से 85, गटाओ के 0 आ आएगा, अपने मन में सोचो कि इसमें जो डिवीडियंट है, वो कितना है, डिवाजर कितना है, कोशियंट कितना है, फट से बताओ, कुछ समझ में आ रहा है, यह फार्स टाइप का भाग है, जिसमें पूरा-पूरा भाग चला जाता है, और सेसफ़ल 0 आता है, रिमेंडर हो सकते हैं, मतलब यह देखो, इनको करके बता मुझे कितनी बार जायगा, इनको करके आप लोग देखो कितनी बार जायगा, यह फ़र्स टाइप हो गए, ठीक है, सिकंड टाइप में हम लोग आगे बढ़ते हैं, अभी हम आपको हर एक अलग-अलग टाइप के भाग बता रहे हैं, जिने डिवीजन बोलते हैं, मतलब इंगलिस में, आपको अगर यह आ रहा है, तब भी पूरा देखना है, क्योंकि बीच में कुछ ऐसे भी चीज़ें मिल पाता है, मतलब भाग तो जाती है, पूरा पूरा, लेकिन रिमांडर बचता है, जैसे 11 का भाग रिए 56 में, तो कितनी बार जायएगा, एक और जनकारी, इस चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी, इसका भी मतलब हो यह होता है, इस चीज़ को हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसका भी मतलब ही होता है ठीक है इसको अनुपात के रूप में बोलते हैं इसको भाग का चिन लगा के लिखा गया है और यह भाग दिया जा रहा है लॉंग डिवीजन मेथेड ठीक है तो इलेबन फाइब जा 55 ग्यारा पचे पच बनना सब्ट्रे किया तो वन आ गया ठीक है यह वह भाग है जिसमें पूरा पूरा भाग चला जाता है लेकिन फिर भी सेस्पल बचता है आप इसे लिख सकते हैं दूसरे टाइप के प्रकार में आगे लिख लो जब एक बार संख्या में भाग चला जाए पूरता भाग चला मतलब पूरता नहीं लिखोगे भाग चला जाए लेकिन फिर भी सेस्पल बचे ठीक है जैसे 14 का भाग आपको करना है 74 में चलो बताओ फटा-फट बताओ इसमें कितना सेस्पल आएगा C नंबर में बताओ अगर इसमें ऐसे भाग किया D नंबर बताओ अगर 80 में भाग किया और नहीं से अभी अभी मैं बता चुका हूँ कि इन सब का मतलब यही है सभी कर लेंगे ना बहुत अफ़ान है थार्ड टाइब अभी आपको इजी बताऊँगा क्योंकि आपका इसमें दिल लगना चाहिए थोड़ा थोड़ा प्यार होना चाहिए ना इससे नहीं तो ऐसे मज़ा नहीं आएगी तीफरा टाइब देखिए इसमें पूरा पूरा भाग जाएगा क्या हाँ इसमें जीरो से इसफल आएगा लेकिन भाग एक बार नहीं एक से अधिक बार जाएगा पूरा पूरा ठीक है चलिए लिखते है कोई डाउट किसी को तो बता देना मुझे टेंसन मत लेना ठीक है स सब्मस चल रहा ना एक दम ओके चल भाई एट टूजा शिक्स्टीन वन यह घटाने पर आया उपर से सिक्स उतान लिया फिर एट टूजा शिक्स्टीन जीरो आया से इसफल भाग पूरा पूरा चला गया ना इस तरह से अगर 612 में अठारा का भाग करेंगे तब भी ऐसे ह होगा कि समझते चलना अठारा का भाग 61 में पढ़ना है कितना बार जाएगा कि तीन बार जाएगा पहले अठार्टियाई चाववन कि देखो यह नंबर उपर भी लिख सकते हैं यहां जगा कम है इफले उपर लिखा है यहां पर उपर जगा भी थी बगल में थी बगल लि उपर से टू उताल लीजिए और अठारा चूग 72 होता है सबको पता है यह यहीं एटीन फोर्जा सेबंटी टू किसी को कोई डाउट्स नो डाउट ना आगे बढ़ें चलो इस तरीके के और भी आप लिख लीजिए जैसे अगर मैं देता हूं आप इधर समझिए नाइन से 288 को भाग करके मुझे बताओ चलो 288 को भाग करो नाइन से कितना भाग फल आएगा बताओ क्वाशियंट कितना आएगा जल्दी करके बताओ सबी कर लोगे ना पका एकदम इवांदारी से अगर आप इसे यूटूब पर डेमो के रूप में देख पा रहे हैं तो कमेंट करके जरूर बताएं अपलिकेशन में देख रहे हैं तो आप नोट्स बनाएं और उसे हमें सेंड करें ठीक है चलिए इस पसली मैं ही चेक करता करना है 534 को कि इसको करके मुझे आपको भागफल बताना है ठीक है बताना कि साथी मेरे अब हम देखने चल रहे हैं चौथे प्रकार का भाग पहला प्रकार आपने देखा जिसमें पूरा-पूरा भाग चला जाता है और एक ही बार में जीरो सेस्फल आ जाता है दूसरा प प्रकार आपने देखा जिसमें एक से अधिक बार भाग जाता है लेकिन फिर भी सेस्फल नहीं आता है चौथा प्रकार आप देखेंगे'S जिसमें दो बार भी भाग जाएगा फिर भी सेस्फल आएगा यो Cam जिससे आपको अच्छे से mathematics आने लगे, इसमें जैसे 12 का भाग 745 में, 745 में भाग करना है 12 से, यह आपका चौथे परकार के भाग में है, मुझे आप में से कोई भी इसका सेस्फल बताएगा क्या, एक अच्छी बात है, यह कल्कुलेटर में नहीं होगा उतना सानी से, चलो म देखो, देखो, 12 का भाग करना है किसमें, 745 में, ओके, कितनी बार जाएगा देखो, 12 संग 72, 6 बार जाएगा, घटाओ के कितना आएगा, दो, पका, उपर से 5 उताल लो, अब 12 दूना, 24, सब्ट्रेक करोगे, वन आएगा, यानि भाग फल भी आगया और, सेज फल भी आगया, किसी को कोई डाउट, नहीं, इस तरीके का अगर 16 से 8 साथ, 9 में भाग करो, चल भाहिया, इसको करके मुझे, आप लोग भाग फल बता सकते हो, देखो, आसान है, आसान है, बहुत आसान है, देखो कैसे, बता रहा हूँ, समझो, प्रिष्टर मुझे लग रहा है, कुछ लाइक कर रहा था, थोड़ा बहुत, आईए देखते हैं, एटीन, नहीं, शिक्टीन, सोला का भाग 87 में करना है, पहाड़ा आपको नहीं आता, तो आप मुझे संपर करना, पहाड़ा की में ट्रिक बता दूँगा, ठीक है, पहाड़ा जितना जैदा प्रेक्टिस करेंगे, उतना याद हो जाता है, तो सोला पंचे 80, गुड़ा करक होगे, आप कितनी बार जाएगा, उड़ा कर लो, सिंपल सा बात है, सोला पंचे 80, तो जाएगा नहीं, अब, सोला चुका, 64, गटाओगे इसमें से तो पांच आएगा, इसमें से घटेगा, तो एक आएगा, यानि यहाँ पर क्या हुआ, 15 से सफ़ल आ गया, क्यों, कोई ड बताना, ठीक है, डन, और आगे, अगला एक और ले लो, 15 का 946 में करना, ठीक है, 15 का भाग करना, 946 में, चलो जल्दी लिखो, इसे फटा-फट, यह होगे, आपका 4 प्रकार के भाग, अभी बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है, जाना नहीं कहीं, बने रहना अमारे साथ, अगला प्रकार देखिएगा, जब कोई संख्या लाष्ट में बच जाए, और उसमें भाग न जाए, ऐसी अवस्था में क्या करते हैं, ध्यान दिजिएगा, इसमें लाष्ट में कोई नंबर बचेगा, लेकिन उसके आगे फिर भाग नहीं जाएगा, और फिर उपर कोई स तो आपका टेबल जाएगा, सेबंटीन का कितनी बार, सेबंटीन थ्री जाना, यहीं सत्रात याई क्या वन, तीन बार जाएगा, तो इसको आप घटाएगे तो कितना आएगा, वन आएगा, क्यों 52 से 51 सब्ट्रेक करोगे वन आएगा, उपर क्या बच रहा है, फाइप, अ इसको उतारने के बाद भी इतना बड़ा नहीं हुआ कि इसमें भाग जाए, क्योंकि सेबंटीन और बड़ा है, तो आप क्या करेंगे, पहले तो यह नियम होता है कि सेस्फल जो आया है, उसमें अगर भाग नहीं जा रहा है, उपर कोई नंबर बचा है, तो नीचे उतार लेकिन अगर फिर भी नहीं भाग जाता है, तो भाग ले ही जाते हैं, ऐसा नहीं हो सकता है, प्रामिस करके तोड़ दो, समझ रहो ना, उतारने का मनलब प्रामिस होगा, आपको भाग ले जाना, जाए या ना जाए, तो क्या करेंगे, जबर जस्ती तो करेंगे नहीं, जी प्रामिस किया था, अगर तुम यहीं छोड़ देते हैं, इसका मतलब यह भाग गलत हो जाता, कैसे, देखो मैं प्रूब करके दिखा देता हूं, एक्चुली यह जो भाग का बेसिक सूत्र होता है, आप समझ लीजिए, इसको फर्मूला मन लीजिए, भाज यानि डिवीड आने लाएक आता है, अगर हम इस भाग को ट्राइ करें रखके, भाज क्या है आप बताओ कमेंट करके फटे, डिवीडियन क्या है 525, डिवाजर कितना है 17, कोईसियन 30 प्लस रिमाइंडर 15, इनको अगर आप देखो मगर प्यार से, तो तरा तिया एक क्यामन, अगर गलत हो जाएगा तो बता देना बिल्कुल, इनका गुड़ा करो के 510 आएगा, 15 जोड़ दो, तो भाईया 510 पंदरा कितना हो जाएगा, 525 हो जाएगा न, यानि दोनों पक्ष बराबर हो जाएगा, इसका मतलब यह भाग सही है, लेकिन एक मिनट के लिए आप सोचिए, अगर इस 15 सेसफ़ल बच गया था, इसको भए इसको बढ़े स्क्रेंसाइड ले लिजी इया वह बात बता देता हूं जल्दी करेए, टुरंत स्क्रेंसाज लेजिए, हो गया, चलो मैं वह बात बताता हूं जो आपको बताना चाहता हूं, ये तो सही भाग रही हो गया, इसको लिख मैं यह कह रहा था कि जैसे यहां पर ववन बचा था ना भाईया ववन बचा था फिर फाइप मैंने उताल लिया था यह 15 से अब इसमें 17 का भाग जाई नहीं रहा था यहीं छोड़ देते तो यह गलत यह गलत क्यों था यह गलत इफ लिये था कि अगर इस पर हम तीन रखते तो सत्रा त्यां 51 हो जाता तीस तो रखते नहीं क्योंकि उपरती नहीं गया था 51 में 15 आप जोड़ते तो कितना होता जानते हो यानि इधर 525 आदा इधर केवल 66 आता दोनों पक्ष बराबर नहीं आते मतलब यह भाग के इस कांसेप्ट के अकार्डिंग गलत था समझ गए ना चलिए अगला नेक्स्ट कुश्चन इस तरीके से आप भाग करिए 491 में 12 से बारा का भाग करिए 491 फट से करके मुझे बताइए कितना भाग फलाएगा बहुत जल्दी कोई भी भाग सही है या नहीं सही है इसके लिए जो अभी तरीका में दिया था ना नीचे यह उसको करके वेरिफाइग कर सकते हैं बहुत जल्दी जल्दी करिए डिजिटल बोर्ट बहुत जल्दी आने वाला है फिर यह क्लास आपकी उस पर अपडेट कर दी जाएंगी डिजिटली वाले में हमारी कोशिस है दिनों दिन की आपको बहतर सुब्धा मिल पाए साथियों ट्वल का टेबल सबको आता है नहीं आता तो टेबल याद कर लीजिए टेबल याद करना बहुत ही जरूरी है बारा चोक और तालिस चार बार जाएगा ना ट्वल फोर जा फोटी एट फोर टाइम जाएगा वन आएगा सब्ट्रेक करो आप देखो ट्वल का टेबल वन में जाएगा नहीं जीरो बार भी नहीं ले जाओगे वी क्यों क्योंकि हमारा एक जो सिस्टम कहता भाग भाग करने का वह उपर जो नंबर बगल में बचा उसको उतार लो पह अगर उपर से आप कोई गिंती उतारे हैं तो आपको भाग ले जाना ही पड़ेगा जैसे जिंदगी में जब तक साधी नहीं कियो ठीक है रह लो अच्छा है लेकिन साधी कर लिए तो तुमको निभाना ही पड़ेगा मतलब हैरान आत्मा जो इसको देख रही करिया रही ओं वह जाएगा ज़ादा हो जाएगा स्वीर जादा का मतलब यह है वह अइसा नहीं हो सकता कि बैठाव बाफ से बड़ा हो यह इसे हो जा रहा है तो आने जाएगा zer क्योंगों देंख यकृजरो आएगा जो लिखो पर सेंप गट करके जितना वहाँ पर लिखा था लेकिन यह हो जागा अंसर को समझ मैं एक और लिखिए 14 का 993 से 993 में 14 से बात वही हुई इनको करके मुझे भागफल बताना ठीक है सेबन सेबन एट में 19 से चलो फट से करो और फिर मुझे बताओ बिल्कुल भी टेंसा नहीं लेना मेरे साथियों अगर आपने पीवियार स्टडी को चुना है ना तो हमारी कोशी से मैथ में आपको माश्टर बनाने की बस थोड़ी बैस्तता है इस वजह से कलासे अपडेट नहीं हो पा रही थी पुरानी वाली इस बात का मुझे दुख है लेकिन मैं बहुत जल्दी उन्हें आपको नई सकल सूरत में दिखाऊंगा वो और दिन थे जो आप देख रहे हैं वीडियो में हमारी सकल ना होता है संगर्ष की दिन के वीडियो है उनको देख करके भी आपको मोटीवेशन मिलना चाहिए कम से कम जो पुराने वीडियो द देख रहे हैं या किसी भी छेतर में कुछ बड़ा देख रहे हैं तो वो उसकी एक दिन की मेहनत नहीं है पर्दे की पीछे उसने बहुत मेहनत किया बहुत धूल फांका है तब जा करके वह आपके सामने ऐसे आया है लोगों को लगता है कि यह तो चमतकार कर दिया बस प्र जब भाग तीन से ज्यादा इस्टेप में जाए और सेसफल सुनने आ जाए अब तक आपने देखा दो बार में गया भाग तीन बार में गया ऐसे कुछ देखा था लेकिन सेसफल सुनने नहीं आ रहा था न अलग-अलग प्रकार देख आप तीनी स्टेप में जाएगा जैस इसमें किस से भाग करना है सेबन से हम आपको अलग-अलग चीजें सिखाने की कोशिज करने है इसमें सेस्पल जीरो आ जायाएगा इतना लंबा जाने की बाद भी देखिये कैसे सेबन का सबको टेबल आता हैं चीज्ट दमें टेबल काउंट करना है और अनफट में के तो तो सेबन न न जा थे सिख्टी थरी और सेबन टेंज का सेवं क prints बलाभ मत्लब बोल रहां वहों n Subway 17 मतलभ 1470 मतलब नाइन बार जाएगा ना सेबन नाइन जा 63 हिंदी भासा में बोलें तो साथ नमईया तिरफट नहीं तो इंग्लीज बूकरा मस्टरवत बड़ा अंग्रेज होईगा नहीं आइसी बात नहीं हम उत्ता जानी जत्ता आप जाना थे बस इसको घटाएंगे इसमें से कितना आए इसको पोलियो मार दिया हुआ सही जाने दो अब क्या होगा साथ का भाग इसमें जायेगा नहीं उपर पड़ोसी है इनको भी लेल उनके फात्में आप कितनी बार जाएगा अ सेबन एट जा शापन ज्यादा हो जाएगा तो साथ बार जाएगा सेवन से बंजा फोटी कैसे भी जानते हो तुम उन्चास में छे जोड़ो के पच्पन आएगा तो छे लिख तो बाकी कुछ मत लिखो ठीक है आधा काले से लिख लो चलो अब ऊपर कुछ बचा था हां बचा तो था कहां यह नो बचा था ना ए भाई या देखा ना राजा या पांच को मैंने यह को नो कैसे लिखा था नो बचा है नो को यहां लाकि लो इसके नीचे यह कितनी बचाल आगा हां है नो बस बार दरद लगना इन एसमे ना Comeन सब्सक्द कभीबर अगया भाग यह गया तो तीन-चार स्टेप में लेकिलंगी जीरोग आ यानि कोशिज तो इन्होंने बहुत किया उटक-पटक की लेकिन लाश्ट में सब सांध ठंडा लिख लीजिए हम आपको सिखा रहे हैं भाग अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग के संपर्क में रह करके सीखना चाहते हैं तो पीवियार स्टडी अप्लिकेशन में सब्सक्रेब्शन लीजिए आए आए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चलिए इसमें और ले लिजिए एक आठात्तर पंचानवे अठासी चल भाग करो इनको फट से करके मुझे भाग फल बताओ कर लोगे सभी इमानदारी से बताना देखो यार कोसिस करना चाहिए बस जिन्दगी में क्या होगा यह नहीं पता है ठीक है क्या सोचें जिन्दगी में क्या होगा क्या सोचें जिन्दगी में क्या होगा कुछ सफलना हुए तो क्या हुआ ताजुरूबा तो नया होगा ऐसे तो कुछ है ना चलो ट्राइब करो आईए देखिए बारा का भाग इसमें जाएगा इसको मिटा यहर कितनी बार जायगा छे बार जायगा बारा चंग बहात्तर क्यूं तो इसमें से घटाओ कितना आएगा छे अब देखना समझते जाना आगे फटाफट शाथ बार जाता तो साथ दूना चौदा स्वाथ एक कम साथ एक आठ चौरासी हो जाता जाता अब उपर से नाइन उतालो कितनी बार जाएगा 69 में 12 का टेबल कितनी बार जाएगा आए ट्वेल यहनी बारा पंचे साथ बारा च्छंग बहात्तर पांच बार जाएगा न करके देखो भाई पांचे बार जाएगा तो बारा पंचे स्टार्ट गटाओ गे नौ आएगा उपर देखो और कुछ बचा है 78 तक हो गया यह 9 यहाँ पर उतार लिया था अब यह 5 यहाँ उताल लो कितनी बार जाएगा अ कितनी बार जाएगा हो बारा सत्य चौरासी बारा अट फे चान्वे जादा हो जाएगा सेवन टाइम जाएगा बारा सत्य चौरासी है ना यह 15 पंदरा मैंसे चार गया कितना हैगा एगा पंदरा कहें करोगे वैसे सीधा तो घट रहा है वन वन ग्यारा हां देखो समझते चलो भीया नो यहां पर उतारा था बचा हुआ पांच यहां पर उतारा था अए चाच्चा अब यह ने रहू घे रहू बैठे यह दूजने इनको भी उतारना पड़ेगा कहें कहें ट्वेल का भाग अब इसमें नहीं जाएगा क्योंकि सब्सक्राइब हो चोटा हो गया वो बड़ा हो गया तो ऊपर से सपोर्ट लेएंगे यहां से आप चला जाया ना बारहाध हम्मां 120 जाधा हो जाएगा तो नाइनइन बार जायाएगा वन जीरो एटे एक सो अठारा है तो दस आएगा क्यों सही जा रहा है ना कि बारह नमई एक सो आठारा आप फिल एक नौइक दस अभी देखो एक आठ तो यहां पर उतार लिया था उपर फिर अभी बच्चा था इसको भी लिख लो तो फिर नव बार जाएगा बस हो गया अंसर नीचे लिख तो एक सो आठ समझ में आ रहा सभी को ना कोई डाउट नहीं भागफल कितना आया 65,799 जानी 55,799 चलो जल्दी लिखो अगला नेक्स टाइप नेक्स टाइप चले या और भी इसमें कुछ और कोईश्चन आप लिख लीजिए उनतालीस उन्यासी चोहत्तर उनतालीस उन्या इनको आप छे से भाग करके मुझे भागफल बताओगे जल्दी करो एक और भी लिख लीजिए आप लोग फट से लिखो अठाटर पचास सोला इनको भी भाग करो फटाफट मुझे भागफल बताओ चलो बहुत जल्दी फास्ट उमीद है कि आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं और देख भी पा रहे हैं और समझ भी पा रहे हैं कुछ लोग तो नहीं समझ पा रहे होंगी क्योंकि अच्छी किताबें और अच्छे लोग बहुत देर में समझ में आते हैं कभी कभी देर भी हो जाती है समझने में है न चलिए तो मेहनत करिएगा कोशिस करिएगा अगर कुछ अच्छा मिलता लाइफ में उसे समझने की के साथमा टााइब देखिए इस तरीके से बस देखते जाहिए बहुत कुछ दिखाएंगी आपको कि चल भया सतवा देखो सथमा टाइप में कहा है सत्वा टाइब कहाँ गाँ हो दसामलो वाली भाग यह दसामलो वाली भाग चाहे तो लिख लो डेसिमल वाली भाग जैसे दो का भाग करना है अगर किस में ग्यारा में कितना आएगा complete इसमें एक condition है कि आपको सेस्फल बचाना ही नहीं है सेस्फल बचेगा तो लेकिन आपको बचने नहीं देना है सत्वा आप चाहे तो हेटिंग लिख लीजिए उपर दसामलो वाली भाग कितना बार जाएगा पहले पांच बार जाएगा ना दो पंचे दस घटाने पर एक आया लेकिन हमें सेस्फल नहीं बचाना है सेस्फल खतम कर देना है तो क्या करेंगे ले जलो जब आगे देखो ट्राइ करके देखो उपर दसामलो बढ़ा के यहां जीरो उतार लेंगे और फिर पांच बार जाएगा दस इस तरह से जीरो सेस्फल आगे आईसे अगर हम आपको और भी दें तो कर लोगे न सभी हजम हो जाएगा न चलो चार से भाग करो एक आईस में आईसे करते हैं इसको एक आईस में डिवाइड बाई चार चलो भया आईसे लिखते हैं आईसे बस चार पंचे बीस गटाओ गए एक आएगा उपर दस हमलो बढ़ाओ यहां जीरो चार दूना आठ कर लो कर लो कोई दिक्कत नहीं है गटाओ गए दो आएगा जीरो उतालो चार पंचे बीस बस हो गया डन इस तरह से एक और लिखिये किसी को कोई डाउट कोई तकलीफ कोई कनफूजन तो बता दो भाईया कनफूजन नहीं कनफूजन बोलते हैं वो वो थोड़ा थोड़ा लुड़ बुड़ा जाता है कभी कभी चलो एक और ट्वेल का फिप्टी फोर में अब इसको आप लोग करके मुझे बताना क्योंकि यह मेरा मन नहीं इसके आगे कि मैं इसको करूं और जिस चीज का मन नहों उसे करना नहीं चाहिए लिखिए फाइव थ्री चार सा उन्तालिस इनको भी कर लेना आप लोग तिरपन तिरालिस चौरान नवे इनको सब को करना है आपको ठीक है दन ये था सातमा परकार का भाग जल्दी करें अब हम आप दिखाएंगे आठवा परकार की भाग एट नमबर टाइप चलिए आठवा नमबर के लिए रेडी स्क्रीन साट ले लिया करिए या वीडियो को पुछ करके लिखा करिए कोई परकार की तकलीफ है तो नमबर उपर दिया गया उस पर मैसेज करिए जो बच्चे सब्सक्रेप्सन लिए उनको इसपेसली एक नमबर दिया होगा नाइन फोर से उस पर वो मैसेज करेंगे तो उनको फास्ट रिपलाई मिलेगा ठिक है अठमा टाइप अगर आप इसे यूटूब या डेमो के रूप में देख पा रहे हैं यूटूब या फेस्बुक कहीं भी तो पी वी आरे स्टड़ी आप डाउनलोड करके आप कंप्लीट कोर्स अच्छे से धंक से पढ़ सकते हैं यह अप्लीकेफन का नाम है पी वी आरे स्टड़ी ओके भाई यह है बड़ी बड़ी भाग बड़ी भाग मतलब ऐसा जिसका कोई अंतना हो बरका बरका भाग बरका बरका मतलब समझ रहे हो इसके बारे में मैं बहुत बिस्तार से बाद में बताऊंगा पहले आप देख तो पांच में तो इनका ना आधी है ना अंत है यह कुदा अनंत है तो पहले कितनी बार जाएगा सत्रा चक का एक सो दूई गटा लो भाईया तीन आएगा उपर दसमलों बढ़ाओ सिलसिला शुरू यहां पे जीरो उतारा सत्रा एकम सत्रा गटाओ इसमें से तेरा आएगा को कोई डाउट होगत बताये जाना एक बार दसमलों बढ़ाया बार बार जीरो उतार सकते हों सत्रा सत्ते 119 गटाओ के 11 आएगा क्यों एक बार दसमलों बढ़ा के रजिस्टर करायों जीरो उतार लो बार बार 176 का 102 कितना आया ठाया अब कोई डाउट इसमें कोई तकलीफ नहीं ना चलो अब क्या करेंगे फिर से जीरों उतार लो दसमलों बढ़ाया वाल रेडी तो 177197 बार तो जायेगा नहीं पांच बार भी नहीं जायेगा चार बार जायेगा पांच बार काहन जायेगा क्योंकि 85 हो जायेगा तो चार बार जायेगा 10 में से 8 गया 2 इसमें से उधार गया 7 7 में से 6 गया 1 ठीक है फिर 0 उतार लो फिर 4 बार जायेगा गटाने पर एक आयेगा है ना अब क्या करेंगो फ्रेज़ा कि मिन्हाने था रहाएगा अब गजब मुसीबत आई एक जीरो उतारा फिरो नहीं जा रहा है फिर एक जीरो और उतारेंगे लेकिन यहां पर लीमिट पार हो रही अब एक बात दस हमलों बढ़ाया तो बाप को बैनामनी हो गया आप बार बार जीरो उतार सकते हो लेकिन एक कैठी यह नहीं एक ही उतारेंगे लेकिन अगर हमने दो जीरो लिया है एक साथ में तो हम एक जीरो इसको भी देंगे जैसे आपने देखा नहीं है आज कर हमारे देश में सबसे अच्छा एक जाम पला भरष्टा चारका घूस खोरी वाल अगर छोटा सा चप्रासी लेबल का भी कोई बंदा ले रहा है न ऊपर साहब को भी खिलाता है ऐसे अंकेले नहीं खाता है जैसे समझो यह लिया तो अकेले नहीं खाएगा इसको भी देगा तब ही हजम होने वाला है बात वरावर चलो लो चोटी बात थमझ लीजिए जैसे अगर गाउं में कलोनी आई है गराम परदान खा र चलता है मैं किसी का ना्म नहीं ले रहा है इसमें गरियान मत चलो कितनी बार जाएगा अब यहां समझ गे जीरो बढ़ा है यहां भी जिरो उताल लिया यह काम खतम हो गया अब इसमें सौ में कितनी बार जायाएगा नहीं पांचे बार जायाएगा तो नीचे दिख रहा है न तो सतरा पचे पचासी घटाओ गे 15 आयग यहां अगरी ट्रांसपर हो गई अब 15 आया पंद्रा में भाग जाएगा नहीं फिर क्या करेंगे जिरुट अलो कि 17 का भाग देड़ सो में कितनी बार जाएगा गटाओ चवदा आएगा हाँ ठीक है फिर अब चवदा में तो भाग सत्राक जाएगा नहीं फिर जीर उतालो अब कहोगे कब तक जाएगा जब तक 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 करो ना यह वही भाग है जब तक मतलब आंतिम इच्छा तक करो यह करने वाली है नहीं मुझे नहीं पता कप कटेगी तुम ले जाते रहो तुम भी करोगे आने वाली यह लड़के बच्राइब लड़के बच्चों के भी करेंगे तब क्या बंजाओ के पता है क्या होते हैं और पापा णे वह सब बहु तो इन्हें क्या बोलते हैं यह रिपीट भी नहीं वड़ा कुछ इसमें इंग्लिज भासा में इनको बोलते हैं नान टर्मनेटिंग नान रिक्वाइरिंग या नान रिपीटिंग ठीक है अनावसानी अनावर्ति आफांत दसामलों परसार इनके यह सारे एडवांस नाम है जो आपके काम का है चलिए एकात बार कर लेते हैं थोड़े और इच्छा पूरी कर लें तो फत्रह ठेक 136 घटाओ कितना आएगा चार फिर जिरू उतालो फिर 40 आगया देखो सो के उपर गया था फिर छोटा आगया फिर फत्रतियां फत्रह दूना जाएगा 34 घटाओ फिर 6 आगया फिर 60 बन गया फिर ले जाओ इसे जाता रहेगा अभी को छोड़ दो हो गया आप लोगों को सवाल होगा पुरू जी अगर कहीं इसे आगया करने को तो का करेंगे अगर कहीं ऐसे आगया कहीं आंसर पूछा गया है न तो यह 6.17 इसके बाद 6 है न सार्थक अंग और कोटिमान में पढ़ा होगा वन फेबन आप मैक्सिम्म तीन अंक तक लिखा जाता है तो इसको 6 इतने छोड़ द जेखो समझो हमें जिस अंक तक लिखना है अगर एक अंक तक लिखना था इसके बाद वाली घंती देखते हैं इसके बाद की जो घंती है अगर वो 0 से 4 तक है 0 सो 4 तक है तो हम उस गिंति को ऐसे same to same लिख लेते हैं उसमें कुछ बढ़ाते नहीं है जैसे इसको मैंने 6.1 को 6.2 कर दिया अगर ये 7 नहीं होता 3 होता तो इसको हम 6.1 ही लिखते हैं लेकिन अगर ये 5 से लेकर के 9 तक है 5 से 9 तक है तो इसकी जो गिंती है जैसे 1 था ना ये इसके बाद में जो है अगर वो 5 से 9 के बीच का है तो इसमें एक बढ़ा देते हैं जैसे इसमें बढ़ा दिया ठीक इसको ऐसे समझ लो आपके अगर ये ऐसे होता 1, 3 और ये 6 इसको हम फाइनल में लिखते हैं तो 6.1 ही लिखते हैं तू नहीं करते हैं क्यों क्योंकि वन के बाद का जोगिंती हो 3 है 3 जो है 0 से लेकर 4 के बीच में आ रहा है ये काम की बात थी ठीक है लिख लो भाई लिख लो लिख लो आगे बढ़े जल्दी करो हो गया डन चलिए लो प्रावलों कोई कन्फूजन नहीं किसी को चलो भाई या आगे बढ़ते हैं हम लोग देखे लाइफ में अगर कोई समस्या है तो उसे जरूर सेर करो किसी ना किसी से कभी-कभी हम ना उसका समधान होने कि बावजूद भी नहीं सेर करते किसी से हल नहीं हो पाता जेलते रहते रहते हैं जो टेकनिकल चीजें होती है आपकी क्लास रिकार्ड करने में OBS Studio से रिकार्ड होता है प्राया अगर आप जूड़े हैं कहीं इससे तो आपको पता होगा जो मैंने MacBook लिया नया तो उसमें बिंडो में तो हो जाता था इसमें बड़ा जोला होता था यार यह इतना महेंगा लेने के बाद भी लाइक करता था और सिस्टम से नहीं हो पाती थी मैं सोचता किस से पूछू तो हमारे दोस्ती हैं सब बातचीत होती थी आसे लेकिन कभी मैं सोचा नहीं से पूछ लूँ अभी फोन किया दिन उसकी कुछ प्रॉब्लम थी उसी से संबन थी तो मैंने कहा रहे यार यह तो मेरी भी प्रॉब्लम क्या है हमारी कुछ अलग थी मतलब मैं उसकी प्रॉब्लम का समधान कर दिया हो मेरी दोनों की बात बराबर लेकिन व करना कि क्योंकि जब कि किसी परिवार में निर्णय करने के लिए बाहर का कोई बेक्ति आने लगे न तो परिवार फिर बहुत जल्दी बरबाद हो जाता है इस लिए ऐसी बाते नहीं बताने चाहिए चलिए आगला देखिए 67697 इनमें भाग करना है भाग करके मुझे भाग फल बताना चार पांच अंक में साथ अंक में जितने में कर पाओ अगला लिखो 17749 इनको करना दस हमलों के बाद साथ अंक तक सभी को साथ अंक तक कर ले ना कि चार सो साथ साथ सो बाननेवे इनको सबको करना है ठीक है यह लॉंग डिवीजन है बड़ी बड़ी भागे हैं जिनका कोई आधियंत नहीं होता है चलिए आगे बढ़ें तो यह हो गया साथ ही मेरे आठ परकार की भाग अभी इसमें तीन चार परकार और भी देखना है नौ नंबर में टर्मिनेटिंग डेसिमल इक्सपेंशन देखेंगे अब मतलब है यही सब चीजें समझाया भी हूं लेकिन उसको थोड़ा अलग तरी टर्मिनेटिंग डेसिमल इक्सपेंशन क्या लिखेंगे टर्मिनेटिंग डेसिमल इक्सपेंशन ठीक है चलो नौ नंबर लिखो क्या मैंने बोला टर्मिनेटिंग डेसिमल इक्सपेंशन क्या करना है नौ नंबर लिख दिया ठीक है इसमें क्या होता है कुछ इस्टेप बाद भागफल सुनने आ जाता है ठीक है चलिए इसको मैं आपको थोड़ा सा अगर कहो तो बिस्तार में बता दूंग वैसे भाग वाला ही कांसेप्ट लेके चल रहे हैं तो जाने दीजिए नहीं समझी लिजिए ये भी इसी में काम का है जैसे अगर मान लेते हैं कि हमें भाग करना है ऐसे एक सो सतर में पचीश से ठीक है तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्स्पेंसन है या नहीं इसकी पहचान क्या होती भी से शुरूप से जानते हो देखो जो हर है न एक चीज समझो पहले इस चीज को हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसमें कोई बुराई नहीं है और इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं इसमें भी कोई बुराई नहीं है इसका इसका और इसका मतलब एक है ठीक है तो मेरे भाई यहां पर यह समझो कि इस 25 को हम क्या लिख सकते हैं पता है आपको इस 25 को हम लिख सकते हैं मतलब सत्तर और पांच गुड़ा पांच लिग सकते हैं यानि मोटा-मोटा कहने का यह मतलब है कि जब हर यानि जो नीचे वाली संख्या है उसका क्या गुडपल मुड़न फल तो कम सही रहेगा उसका गुड़न खंड फैक्तर उसका फैक्तर या तो दो आए सिर्फ और सिर् फिर दो और पांच दोनों आए कि तब उसका दसमनों पर्सार सांत होता है जिसे इंग्रिपाने कि पूरा-पुरा कट जाएगा 0 से सफ़ाल आएगा कुछ स्टेप के बाद कि आई ये देखिए कैसे समझने की कोशिस करिएगा पूरा भरपूर कि समझ गया ना मेरी बात इसको कुछ और भी बातों से समझ लो पहले समझ लो फिर भाग करें बाद में जैसे एक दूसरा मैंने दिया यह मान लो इसको ए मान लेता हूं एक भी ले लो मान लो कि 135 में हमने भाग किया 50 ये भी क्या है टर्मनेटिंग है काहे को आप इसको ऐसा कर फकते हो 50 को हम लिख सकता हूं 10 गुड़ा 5 और इसे और ज्यादा तोड़ें तो हमाइधा लिख सकते हैं 10 को हम लिख सकते हैं दो गुड़ा पांच और आल्रेडी एक पांच है यानि ये दो और पांच की रूप में आ रहा है बाकी कोई और संख्या नहीं आ रही ना बीच में तो यह क्या दर समुलों परसार इसका टर् जैसे माल लो 1857 नीचे 1000 दे दिया ये भी क्या है टर्मिनेटिंग है क्योंकि इसको हम कैफा लिख सकता हूं 1857 बटा इसको 10 गुड़ा 10 गुड़ा 10 लिख सकता हूं और 10 को 2 गुड़े 5 लिख सकते हो इस तरीके से इसके सारे फैक्टर 2 और 5 की रूप में आ जाएंगे ठीक है कोई समस्या नहीं किसी को नहीं न चलो तो अब इसको भाग अगर आप करोगे न तो यह सारे भाग चले जाएंगे पूरा पूरा स्वेश्फल जीरो आएगा करके देख लो चाहें चलो करके दिखाता हूं आओ चलो लो समझो चलो कि पचीस का भाग करो कि पचीस का भाग करो इसमें एक सो सत्तर में करो एक बार देखो कि करो कि पचीस चक्का देढ़ सो गटाओ के बीस आएगा न देखो भाई इसमें आप आप क्या करोगे आप उपर दस हमलो बढ़ाओ यहां पर जीरो उतार हो पचीस अठे दूइसो इस तरह से आपका पूरा पूरा यह कंपलीट चला गया जीरो आगे से फ़ल इसके पहले आपने देखा था दस हमलो बढ़ाने के बाद भी कौनो मतलब ने निकला न तो यह क्या आई टर्मिनेटिंग डेसमल इक्सपेंसन है इस तरीके से जैसे आप कोई भी और देख लीजिए माल लीजिए कि हमने कहा कि भाईय चलो पांच का भाग करना है कुछ भी नंबर हो जैसे मालो एक सो अठावन तीन दो यह भी पूरा पूरा चला जाएगा क्यों क्योंकि जिससे भाग कर रहे हैं उसमें सिर्फ और सिर्फ पांच है इसको हम ऐसा लिख सकता हूं 158 32 अपान 5 चुकि नीचे जो डेनोमिनेटर है वो सिर्फ और सिर्फ फाइफ है और अगर सिर्फ फाइफ है यह सिर्फ टू है यह टू और फाइफ में से दोनों है तो उसका पूरा-पूरा भाग चला जाता है टर्मिनेटिंग डेसिमाल इक्सपेंसन कहला है ठीक है चलो भाग कर लो इसमें उपर लिख देता हूं फान तियाई 15 घटाओगे जीरो से इसफल उपर से 8 उतारो पांच एकम पांच घटाओगे तीन आएगा उपर से दो उतारो फान चंक तीस घटाओगे दो आएगा हाँ देखो यहाँ पर मैंने उपर से 8 उतारा था यहाँ पर मैंने क्या उतारा था आठ के बाद देखो भाई यहाँ पर तीन उतारना था ठीक है तो यहाँ पर तीन आता उसमें क्या बुराई है अभी दो उतारना है अब पांच घटाओगे दो आएगा ना उपर दस हम ल दालो मेरे भाई यहाँ पर जीरो उतालो पांचोंग बीस देखो फाइनल में जीरो ही मिलेगा आपको सेस्फल ठीक है कोई डाउट नहीं होना चाहिए किसी को लिखो जल्दी कि डन कि आगे बढ़ें चलिए इस तरीके से आप और भी बिभिन्य परकार के भाग कर सकते हैं हां पांचोंग बीस इतना ही था ना लिख लो जल्दी से भई चलो फाइस्ट करो कि आगे बढ़ें कोई डाउट नहीं कोई परेसानी कोई तकलिफ नहीं न ठीक है अब क्या करना है अब क्या करना है खतम हो गया इस टाइप के बहुत सारे कुश्चन बनते हैं आप लोग कर लेंगे अगर चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है जैसे दो सो का भाग तीन सो साइटिस में करना है कुल मिला करके यह कहने का है कि नीचे जो नंबर है उसका अगर फैक्टर करने पर उसका अगर फैक्टर करने पर जो गुडन खंड है वो दो के रूप में आये या पांच के रूप में आये या सिर्फ दो और पांच दोनों के रूप में आये तब वो टर्मिनेटिंग डैसिमल 6 एक्सपेंशन है दंसनलो बढ़ाने पर पूरा पूरा भाग चला जाएगा धिर 0स pet ला जाएगा थी कह है इनको क्या बोलते हैं सो टर्मिनेटिंग decimal repeating यहनि non-terminating or repeating यह requiring type number 10 में type number 10 लिख लो non-terminating non-terminating and recurring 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 decimal expansion यहनि दसामलो परफार इसमें एक कै नंबर बार बार रिपीट होता है जैसे जेखो 1 upon 3 so we can write as 1 रेफियो 3 ओके साथी मेरे इसको आफे भी आप कर फकते हो उपर पहले 0 बार भाग आएगा इहां पर घटाओं यहां गहता है गहता है दसामलो बढ़ाओ 0 उतारो इसे उपर ऐसे भी लिख लो एक लाइन लिख लो ये बस यहां पर अनन्त जहां पर कोई अन्त ना हो ठीक है कोई डाउट किसी को नो डाउट चल भईया आगे नेक्स अगला इसमें लिखिए नहीं देख पाये थे नहीं लिखे थे तो वीडियो पीछे करके देख कि बीस में तीन का बाग करके मुझे बताओ सभी चलो गेट फास्ट कि इंगलीज मैं इसे बोलेंगे फी नंबर पांच बटा नो चल भईया यह बताओ यह कौन मुसीबत है नो का भाग पांच में करना है इसको ऐसे भी कर लोगे आप नो क भाग जाये कितनी बार जीरो बार पहले जायेगा जीरो घटाओ पांच आया दसमलो बढ़ाओ 0 उतारो 9 9 81 9 55 ना घटा आओ गे 5 आएगा 0 उतारो 9 45 फिर घटाओ गे फिर 5 आएगा फिर ऐसे ऐसे जायेगा ये कटने वाला नहीं है अब ये 5 5 जायेगा बार बार चाहे यतनी बार ले जाओ तुम ठीक है इस तरह के से आप लिख सकतो इसे 0.555 । ऐसे आनंद का चिन्द बना दो नीचे लिख दो 0.5 के उपर बार ऐसे मतलब यह बार बार रिपीट है कि समझ में आया कोई डाउट नहीं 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 चलो अगला इसी टाइप का और भी आप कर लो भाईया 23 में 33 का कर लो और बोर नहीं हो ना मज़ा नहीं हारी का घ कोछ आफ धीडियो थोड़ी देख रहे हो की कुछ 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 हो रहा है कुछ principle हो नहीं कहसारी का देक्टाबों कुछ कुछ होता है अब वहीं कपिल सर्माक कमेड़ी देखो यह तब ही और अब आमको देखके किसी का होगा है ना चलिए तो थोड़ा-थोड़ा होता रहे आपको हमारी कोशिस है जिससे आप जागते रहों सोना नहीं है चलो बस खतम हो गया खतम हो गया कि जग रहे हो सभी न एक बार बताओ भाई कमेंट करके मैं देख रहा हूं सबको देख रहा हूं सबको देख रहा हूं जो मुझ धूल के बैठा है जो वह इसे बैठा है बुरी हालत में उसको भी देख रहा हूं चलो इनको भी ऐसे आप कर लीजियेगा, फेबन नाइन वाला भी कर ले ना भईया, फेबन में नाइन का भाग करना है, चाचा ये ऐसे करना है, चलो, ये था दफ नंबर का भाग, मतलब टाइप नंबर दस, एक लाश्ट टाइप है मेरे भईया, मेरे बाबू आप इतना देर इसमें रिपीट होगा था बार-बार इसमें न एक दम हट्थी टाइप का जिद्धी टाइप का अरे वही जो लांग भाग अभी देखे थे बिल्कुल वही ये भी है लेकिन एक बार और करवा दिया हूं भाफ नान टर्मनेटिंग एंड नान रिकोरिंग रिकरिंग या रिपीटिंग मतलब एक है जैसे अगर आप देखो अंडरूट टू अंडरूट तीन इनके मान जो है ना ऐसे होते है या आप एक और ले लो दू बटा ग्यारा दू बटा ग्यारा ले लो चलो दू बटा ग्यारा ये भी क्या है इसी का एक्जामपल है जैसे अगर ग्यारा का भाग करना है दो में जीरो बार ले जाओ पहले जीरो दसमलो बढ़ाओ वन बार ज 10-12 1188 गटाओगे दो आएगाजीरो उतार लो 11100 गटाओगे नम आए जीरो उतार लो 1188 वह अब यहीं बार बार जाएगा या यह कुछ टाइब क्या था ना रिक्वरिग न क्यों ये इसका एक्जाम्पल सही नहीं यह यह इसमें का एक्जाम्पल है यह नहीं सब्सक्राइब करने का कोई नुक्सान नहीं लेकिन यह इसका एकजांपल सही नहीं बैठ रहा है क्योंकि यह बार-बार रीकॉरिंग हो रहा है रिपीट हो रहा है क्यों लेकिन चीज और है यह इसके अंतरकत भी आ सकता है क्योंकि एक ही सेम नंबर रिकॉरिंग नहीं हो रहा है अलग-अलग बदल रहा है न फिर भी सई-साइग दम सटीक जो इस पर बैठता है वो यह है अंडरूट टू अंडरूट टू और रूट तीन इनके मान कुछ ऐसा ही होते हैं जैसे लेलो जीरो पॉइंट टियाद तेथर बीस पचास असी लेकिन इसको आप ऐसे नहीं पढ़ना पचास असी पचात्तर लेकिन यह ऐसे पढ़ा नहीं जाएगा ठीक है इसको ऐसे नहीं पढ़ते हैं दसामलों के बाद ऐसे बढ़ते हैं और यहां पर देखो कुछ रिपीट नहीं सब आलग अलग न ऐसे यह कैसे निकलता भाग विधी से जिनको वर्गमूल नहीं आता है आप आगे देखना मैं वर्गमूल सिखाऊंगा भाग विधी वाला तो उसमें सब कलियर हो जायेगा ठीक है क्या भाग विधी से वर्गमू इस तरीके से इसको भी कर लो अगर आप अंडरूर्ट तीन वाला इसमें भी ऐसे कुछ आएगा यारे तीने कमांद मैं लिखा हूं भई सुरी बस हो गया अंडरूर्ट दो वाला देखो क्या आएगा ऐसे कुछ आएगा ना ऐसे कुछ आएगा यह सभी क्या है यह थे भाग के दस ग्यारा बारा प्रकार अगला इसमें कुछ पॉइंट है जैसे कि दसमलों का भाग और जोड़ घटाना और गुड़ा यह सब डेस्मल वाले में होगा जिसमें दसमलों से दसमलों वाले संख्या में भाग होगा वही बैरियेबल यक्स और वाई का भाग जो है यह सब अलजेबरिक एक्सप्रेशन वाले चैप्टर में होगा लेकिन इस वीडियो में आपको मैंने भाग करना बिल्कुल सिखा दिया सुरू से अंतर तक इस तरीके से जो बड़ी बड़ी भाग होती हूं उनको भी ऐसे ही करते हैं सारा कंसेप्ट बता दिया हूं बाकी इस पर और भी बहुत सारे कोईशन हो सकते हैं जिने आप खुद दिल से धन्यवाद बहुत जल्दी आएंगे अगली क्लास के साथ अपडेट कर रहे हैं पूरा कोर्स कंप्लीट कोर्स पीवीर स्टडी एप में अगर आपने इंडोल नहीं किया है तो उपर नंबर दिया गया स्क्रीन पर संपर्क करिए ज्वाइन जेड एल एम लिके दिल से लिकेए्ट आपने लिकेए्ट आपने चाल जो में लिकेए्ट कर दूरा एमें अगली कर दो कि अधंगे एल-गाद उन्मान एख लुड़,ो बहु़ग नदिसीमान तो